नमश्कार आप से भीका स्वागत है हमारी इस YouTube चैनल में तो आज की स्वीडियो में हम लोग भात कर रहे हैं एंजल जी की एंजल शर्मा जी की और मैं आपको बता दूं कि एंजल शर्मा जी और इनके जो हजबन है शियम जी उनका एक कपल व्लॉग यूट्यूब चैनल है ए इंजल शर्मा पर के जिसको आप लोग देखते भी होंगे फॉलो भी करते होंगे अगर आप इनकी वीडियो को जानते होंगे तो आज हम इनके कपल व्लॉग यूट्यूब चैनल की बात नहीं करेंगे इनका जो सेकंड चैनल है जो भी आप देखे होंगे काफी ठीक ठाक चल ला है काफी अच्छे व्यूज आ रहे हैं काफी अच्छे फॉलोइंग सा रही है तो आज हम उनके सेकंड चैनल एंजल की बात करेंगे जिस पर यह कीचें से रिलेटड चीज़े डालती है आप कह सकते हैं फूद रेस्पी शेयर करती हैं फूद रेस्पी ब्लॉग वी आप देखने को मिल जाएगा साथ ही में आपको लेट अच्छेन का नेम इंचल की चेंड करके देखने को मिल जाएगा एंड इन्फॉमेशन एडेड डिलेटेड जो डिटील्स होती है स्टाटिस्टिक्स होते हैं वह भी आप यहाँ पर देख सकते हैं टोटल अप्लोड आ इन्फॉमेशन तो चीज़े हैं ही लेकिन अभी इंपोर्टन चीज़ यह है कि हम बात करें इनकी अर्णिंग इंकम की कितने डॉलर्स या बहुत दूपर पैसे कमा ले रहे हैं चलो इसकी बात कर लेते हैं लेकिन उससे पहले मैं आपको तीन इंपोर्टन पॉइंट्स या और बता दूँ या आपको यह जानना जी जरूरी भी है क्योंकि आप किसी यूट्यूब या क्रेटर की अर्णिंग इंकम जान रहे हैं पहली चीज़ तो यह कि जो इंकम या अर्णिंग में आपको दिखा रहा हूं वह एक वेबसाइड बेस डाटा है खुद देख सकते है अर्णिंग 'll वही हमने के सीर्फिंग अर्णिंग के साबभा रहा हुं वह तो यहांपे आ हम देख सकेंगे 350 डॉलर्स 350 डॉलर्स एक मैने के साफ दिन की अंडिंग हो रहे गया and 350 डॉलर्स अभी American currency में है बहरी पैसो में American Paiso में तो इसे अभी Indian रुपीज में बहरती रुपेयों पैसो में convert करेंगे और जानेंगे कितने होते हैं 350 डॉलर्स बहरती रुपेयों और पैसो में चले जानते हैं फिर तो यहां पर आप लोग देख सकते हैं मैंने यहां पर Google खोल लिया है Google का इंटरफेस खोल लिया है and Google पर में 350 डॉलर्स इन 2 रुपीज के साफ से बहुत रुपेयों मैं देख लेते हैं कितना होता है 27,830 रुपीज 27,830 रुपीज 27,000 के साफ से आप कह सकते हैं 28,000 के साफ से एक मेंने की अंडिंग या इंकम हो जा रही है इस YouTube चैनल से 2nd YouTube चैनल से आपको मारी वीडियो कैसे लगी प्लीज कमाने को बताईएगा थैक्स वोचेगा